हम सबको अपने पैसे डबल करवाने हैं और पैसों को डबल जल्दी करवाना है और साथ में रिस्क भी नहीं लेना है जिससे कि हमारे पैसे डूब ना जाए। तो कैसे करें, पैसों को डबल भी करें और रिस्क भी ना ले, तो कौन-कौन से ऐसे इन्वेस्टमेंट है जहां पर पैसे डबल भी हो जाएंगे और रिस्क भी नहीं बियर करना पड़ेगा, तो सेफ इन्वेस्टमेंट हम कह सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही इन्वेस्टमेंट के बारे में बताने वाला हूं जो हम भारत में कर सकते हैं अभी साल 2022 में, जहां पर पैसे डबल भी हो जाएंगे और आपको रिस्क भी नहीं बियर करना पड़ेगा, मतलब 100% सेफ इन्वेस्टमेंट स्कीम जहां पर पैसे guaranteed double हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहला है Fixed Deposit. अब Fixed Deposit पे पैसे कैसे डबल होंगे वो आप घर बैठे बैठे ही कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं एक फॉर्मूला आपको दे दूंगा। आप जब भी Fixed Deposit खुलवाने जाएंगे, चाहे आप सीनियर सिटीजन हो या फिर नॉर्मल सिटीजन हो, आपको जो भी इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है Fixed Deposit के, उसको आपकी जो इंटरेस्ट रेट है वो 72 को उससे डिवाइड कर दीजिएगा। ये एक फॉर्मूला है, पावर ऑफ 72 इसे कहा जाता है, जहां पर आपको पता चल जाएगा आपके पैसे कितने दिनों में डबल हो जाएंगे। से आपको एक Fixed Deposit पर 7.2% इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है, तो उस केस में अगर आप मतलब 72 को 7.2 से अगर डिवाइड कर दे तो यहाँ पर 10 साल हो जाती है, तो आपके जो भी पैसे हैं वो कंपाउंडिंग अगर करें तो 10 सालों में डबल हो जाएंगे। तो इसी तरह से अगर आपकी बैंक में Fixed Deposit की इंटरेस्ट रेट 6% है और अगर उसको 72 को 6 से डिवाइड करें तो 12 आ जाती है, तो आपके पैसे 12 सालों में डबल हो जाएंगे। तो इस तरह से आप कंपेयर करके देख लीजिएगा, जिस भी बैंक में आपको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है तो उस बैंक में जाकर अपनी Fixed Deposit को ओपन करवाइए। दूसरी है Tax free Bonds. गवर्नमेंट समय समय पर Tax free Bonds को इशू करती है फॉर रेजिंग फंड्स। यहाँ पर जो Tax free Bonds होती है उनकी मैच्योरिटी पीरियड काफ़ी लंबी होती है, जैसे कि 10 साल, 15 साल या फिर 20 साल। और यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट भी दिया जाता है वो काफ़ी अच्छे खासी ही दिया जाता है, 6 से 7% इंटरेस्ट रेट यहाँ पर दिया जाता है। तो अगर हम पावर ऑफ 72 को भी यहाँ पर ला दें तो अगर 6% भी इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है एक Tax free Bond में, तो यहाँ पर 12 सालों में हमारे पैसे डबल हो जाते हैं। और Tax free Bond में तो हमें जो भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं वहाँ पर हमें टैक्स रिबेट भी मिल जाती है और यहाँ पर जो भी मैच्योरिटी अमाउंट भी होती है वहाँ पर भी हमें टैक्स पे नहीं करना पड़ता है, क्योंकि ये Tax free Bonds होती है। तो Tax free Bond में लेकिन यहाँ पर एक रेस्ट्रिक्शन है, Tax free Bond में हम जब भी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वहाँ पर लिक्विडिटी फैक्टर नील होती है, मतलब हम जो भी पैसे इन्वेस्ट करेंगे टिल मैच्योरिटी उन पैसों को हम नहीं निकाल सकते, क्योंकि यहाँ पर टैक्स की बेनिफिट हमें दे दिया जाता है और हम पहले ही उस टैक्स की बेनिफिट को अवेल कर लेते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। Tax free Bond में इन्वेस्टमेंट करते समय उन्हीं पैसों को इन्वेस्ट कीजिएगा जहां पर आप उन पैसों को टिल मैच्योरिटी रख सकते हैं, बीच में इसे अंडर एनी कंडीशन आप लिक्विडेट नहीं कर सकते। तीसरी इन्वेस्टमेंट है Corporate deposits या फिर Non convertible debentures.
बड़ी बड़ी कंपनी समय समय पर Non convertible debentures इशू करती है पब्लिक के बीच फॉर रेजिंग कैपिटल। अब ये Non convertible debentures एक प्रकार की लोन है जो बड़ी बड़ी कंपनीज पब्लिक से उठाती है और इसके एवज में पब्लिक को इंटरेस्ट पे कर दिया जाता है। अब ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज है ये Non convertible debentures को लंबे समय के लिए इशू करती है, छः, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल। और यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट भी है वो काफ़ी अच्छी खासी होती है। कंपनीज अलग अलग कंपनीज की अलग अलग होती है, लेकिन जो इंटरेस्ट रेट है ये करीब करीब साढ़े पाँच परसेंट से नौ परसेंट तक दिया जाता है। यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप Non convertible debentures या फिर Corporate deposits पर इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप उन्हीं कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कीजिएगा जहां पर आइकरा या फिर क्राइसिल की रेटिंग काफ़ी हाई हो। आप उन कंपनी जहां पर इकरा या फिर क्राइसिल की रेटिंग, इकरा मतलब आई सी आर ए या फिर क्राइसिल की रेटिंग कम होती है, तो वहां पर जाकर आप इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, नहीं तो ये जो इन्वेस्टमेंट है ये थोड़ी सी रिस्की हो जाएगी। चौथी इन्वेस्टमेंट है काफ़ी पॉपुलर Post Office की National Savings Certificate, जिसे हम NSC भी कहते हैं। NSC अकाउंट को हम पाँच सालों के लिए ओपन कर सकते हैं और उसके बाद हम फिर से पाँच सालों के लिए इसे एक्सटेंड कर सकते हैं। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट की बातें करें तो six point eight percent interest rate दिया जा रहा है, तो करीब करीब दस या फिर साढ़े दस सालों में पैसे यहाँ पर डबल हो जाया करेगी। तो NSC अकाउंट की खास बात यह है कि ये एक टैक्स सेविंग स्कीम है, मतलब यहाँ पर जितने भी पैसे हम इन्वेस्टमेंट करेंगे उन पर हमें डेढ़ लाख तक टैक्स की रिबेट मिल जाती है। और ये एक गवर्नमेंट बैक्ड स्कीम है, तो टोटली ये एक सेफ स्कीम है। यहाँ पर जो भी पैसे हम इन्वेस्टमेंट करेंगे उन पैसों को काफ़ी सेफली यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मॉनिटर करती है। जो ये National Savings Certificate है, यहाँ पर और एक बेनिफिट है, जो ये ये तो अंडर 80 से हमें डेढ़ लाख की टैक्स रिबेट मिली जाती है, लेकिन जो भी इंटरेस्ट आप अर्न करते हैं उसके जो सक्सेशन पीरियड में, तो उस इंटरेस्ट में भी हर फाइनेंशियल ईयर पे हमें टैक्स रिबेट मिल जाया करती है। तो ये डबल टैक्स बेनिफिट देने वाली एक स्कीम है और ये काफ़ी पॉपुलर स्कीम है। पांचवी पैसे डबल करने वाली सेफ इन्वेस्टमेंट स्कीम है Post Office की Kisan Vikas Patra, post office KVP. Post office Kisan Vikas Patra exclusive post office scheme है, मतलब इसे हम सिर्फ और सिर्फ Post Office पर जाकर ही खुलवा सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पर एक हज़ार रुपये रखा गया है और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कुछ भी नहीं रखा गया है। Post Office Kisan Vikas Patra एक लौती ऐसी स्कीम है भारत की जहाँ पर पैसे तभी मेच्योर होंगे जब पैसे डबल हो जाएंगे। एट प्रेजेंट Kisan Vikas Patra में six point nine zero percent interest rate दिया जा रहा है और उसके हिसाब से अगर बातें करें तो Kisan Vikas Patra की जो मैच्योरिटी पीरियड हो जाती है वो हो जाती है एक सौ चौबीस महीने, यानी कि दस साल और चार महीने। तो उसके हिसाब से पोस्ट जो Post Office के Kisan Vikas Patra है वहाँ पर पैसे डबल एक सौ चौबीस महीने में हो जाएगी। Kisan Vikas Patra की जो भी इन्वेस्टमेंट है उसे मॉनिटर करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और ये काफ़ी सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट स्कीम है जहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सिक्योरिटी प्रोवाइड किया होता है। टैक्स की अगर बातें करें तो यहाँ पर किसी भी प्रकार की हमें टैक्स बेनिफिट नहीं मिल जाती है। छठी और लास्ट पैसे डबल करने वाली सेफ इन्वेस्टमेंट स्कीम की अगर बातें करें भारत में तो वो है पब्लिक प्रोविडेंट फंड यानी कि PPF अकाउंट। PPF अकाउंट को हम Post Office या फिर बैंक में जाकर खुलवा सकते हैं। PPF अकाउंट की जो भी यहाँ पर मिनिमम इन्वेस्टमेंट रखी गई है वो रखी गई है एक फाइनेंशियल ईयर में पाँच सौ रुपये और मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपये। PPF अकाउंट एक काफ़ी पॉपुलर अकाउंट है क्योंकि यहाँ पर हमें सभी प्रकार की टैक्स एग्जेम्पशन मिल जाती है। यहाँ पर किसी भी प्रकार की हमें टैक्स पे नहीं करना पड़ता है, टीडीएस पे नहीं करना पड़ता है और जो भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं वहाँ पर हमें जो भी इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसकी टोटल टैक्स रिबेट मिल जाया करती है अंडर एट्टी सी। तो PPF अकाउंट की जो करंट इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है वो इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है 7.10%। तो उस हिसाब से करीब करीब 10 सालों में PPF अकाउंट में जो भी पैसे हम एक फाइनेंशियल ईयर में डिपॉजिट करते हैं तो वो 10 सालों में डबल हो जाएगी। तो उसके हिसाब से भी PPF अकाउंट एक काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है, तो यहाँ पर कंप्लीट सिक्योरिटी आपको मिल जाया करती है। तो PPF अकाउंट और केवीपी, NSC की अगर बातें करें, ये तीनों ऐसी स्कीम है जिस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सिक्योरिटी प्रोवाइड क्या होता है और ये तीनों कम्प्लीटली सेफ और काफ़ी सिक्योर्ड स्कीम है। और अगर हम Non convertible debentures की बातें करें या फिर बैंकों की Fixed Deposit की बातें करें या फिर हम बातें करें टैक्स सेविंग बॉन्ड्स की, तो ये आपके ऊपर है, ये भी सेफ स्कीम ही होती है, लेकिन इस पर आपको थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी जिससे कि आपकी इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी सेफ हो सके। यहाँ पर मैं Mutual Funds या फिर स्टॉक की बातें नहीं कर रहा हूँ इस वीडियो में, क्योंकि ये दोनों ऐसे इन्वेस्टमेंट है जहाँ पर आपको कहा ही जाता है mutual fund investments are subject to market risk और यहाँ पर stocks तो पूरी तरह से मार्केट रिस्क पर निर्भर है। तो इन ये जो इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है यहाँ पर मैंने इसे ऐड नहीं किया है क्योंकि ये सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट नहीं है। चूँकि रिटर्न यहाँ पर ज़्यादा है, आपके पैसे जल्दी डबल होंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पर चूँकि मैं आपको सिर्फ और सिर्फ मतलब जो सेविंग जो सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट स्कीम है जहाँ पर पैसे डबल होंगे उसी के बारे में बातें कर रहा हूँ, तो इसीलिए मैं म्यूचुअल फंड की बातें और या फिर स्टॉक की बातें यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक।